हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। और दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं जीएस के वन लाइनर सीरीज जो UPSSSC के PREVIOUS YEAR exam से लिए गए हैं। दोस्तों वन लाइनर के रूप में मिलेंगे, साथ ही इसका एक्सप्लेनेशन भी होगा। चैनल पे आपने पहली बार विजिट किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला ओलंपिक खिताब विजेता का नाम बताइए। तो राइट आंसर होगा कर्णम मल्लेश्वरी। इसकी व्याख्या देखते हैं। कर्णम मल्लेश्वरी भारत की महिला वेटलिफ्टर यानी भारोत्तोलक हैं। वे ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। और पदक में क्या उन्होंने जीता था, तो कांस्य पदक जीता था, ठीक है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रॉन्ज मेडल बोलते हैं, ठीक है। महिला खिलाड़ी हैं। पूर्वी नाम राजीव गांधी खेल रत्न उन्नीस सौ पंचानवे में और उन्नीस सौ निन्यानवे पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, यानी कि पद्मश्री इन्हें उन्नीस सौ निन्यानवे मिला है और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है उन्नीस सौ पंचानवे मिला है, ठीक है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का जो वर्तमान नाम है वो बताइए क्या है, जैसा कि मोदी जी ने चेंज कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, माइकोप्लाज्मा के कारण होने वाली बीमारी कौन सी है? तो माइकोप्लाज्मा के कारण होने वाली जो बीमारी है वो है बैंगन का छोटा पत्ता होना, ठीक है। जो पत्ते होते हैं, पत्तियां होती हैं, वो छोटे ही हो जाते हैं, डेवलप नहीं करते, ठीक है, डेवलप नहीं करते। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। बैंगन की छोटी पत्ती का बीमारी माइकोप्लाज्मा जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है। यह बैंगन और फलों को भी संक्रमित करने वाला एक जीवाणु है। इस जीवाणु द्वारा उत्पन्न रोग का मुख्य लक्षण प्रभावित पौधे द्वारा बहुत कम पत्तियों का उत्पादन तथा पत्तियों का आकार में छोटा होना है। या तो पत्ते ही नहीं निकलते हैं या फिर जो भी निकलते हैं उनका जो आकार होता है वो छोटा ही रह जाता है, ठीक है, वो डेवलप नहीं कर पाते, उन सबका विकास रुक जाता है। अगला क्वेश्चन है, मक्के के लिए उगने से पहले इस्तेमाल करने के लिए निम्नलिखित में से किस तृणनाशक हर्बिसाइड्स की सिफारिश की गई है, यानी कि कीटनाशी, किस कीटनाशी का? तो राइट आंसर होगा अट्राजीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसकी कमी के कारण फल चटकता है? तो राइट आंसर होगा बोरान। बोरान की वजह से ही जो है फल चटकता है या फिर फट जाता है। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। बोरान एक रासायनिक तत्व है, ठीक, जिसका प्रतीक क्या होता है, बी होता है, और परमाणु क्रमांक क्या होता है, वो पाँच होता है। बोरान तत्व की कमी से फल चटक जाते हैं, ठीक है। पोषक तत्वों की कमी जिसमें बोरान महत्वपूर्ण है, यानी कि बोरान का होना महत्वपूर्ण है।
आप एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि जो टमाटर होता है, ठीक है, टमाटर का जो रंग होता है वो किसके कारण होता है? लाल। टमाटर का रंग लाल किसके कारण होता है? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन है, खट्टे फलों में कैंकर की बीमारी, खट्टे फलों में कैंकर की बीमारी किसके कारण होती है? तो राइट आंसर होगा बैक्टीरिया, यानी कि जीवाणु के कारण होती है। एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। खट्टे फलों में कैंकर की बीमारी जो होती है वो बैक्टीरिया जेंथोमोनास आक्सोनोपार्ट्स के कारण होती है। यह रोग सभी प्रकार के नींबू वर्ग फसल, नींबू वर्गीय फसलों को प्रभावित करता है। इस रोग के लक्षण पत्तियां, शाखाओं, फलों एवं डंठल ऊपर दिखाई देते हैं। इस रोग के चिन्ह शुरू में पीले धब्बे के रूप में प्रकट होते हैं और जो निरंतर बढ़ते हुए कठोर भूरे रंग के उभरे हुए छालों में बदल जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अधिक अन्न उपजाऊ अभियान, अधिक अन्न उपजाऊ अभियान किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा 1948 में। अधिक अन्न उपजाऊ अभियान जो है 1948 में स्टार्ट किया गया था। इसका व्याख्या देख लेते हैं। अधिक अन्न उपजाऊ अभियान वर्ष 1948 में प्रारंभ किया गया था। यही आपसे ज़्यादातर पूछ सकता है। इसका उद्देश्य किसानों के लिए बेहतर तकनीक की व्यवस्था करना ताकि उपज की मात्रा बढ़ाई जा सके, जो अन्न उत्पादन है उसकी मात्रा में वृद्धि हो। यह अभियान अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में विफल रहा, यानी कि सक्सेस नहीं हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आलू में ब्लैक हार्ट, ब्लैक हार्ट यहाँ से ऐसे जान लीजिए, ब्लैक हार्ट किसके कारण होता है? तो भंडारण में ऑक्सीजन की कमी, यानी कि जहाँ पे स्टोरेज किया जाता है आलू को, तो वहाँ पे जब O2 की कमी हो जाती है, ऑक्सीजन की कमी होती है, तो ब्लैक हार्ट नामक जो है रोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान इंटरनेशनल राइस रिसर्च सेंटर कहाँ पे स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा मनीला, जो फिलीपींस की राजधानी है। फिलीपींस की राजधानी क्या है? तो फिलीपींस की राजधानी जो है मनीला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसको सांख्यिकी का जनक कहा जाता है? ये इंडिया पे नहीं वर्ल्ड लेवल पे पूछा जा रहा है, ठीक है। इंडिया लेवल पे भी ये व्याख्या में हम बताएंगे। किसको सांख्यिकी का जनक कहा जाता है? सर रोनाल्ड एल्मर फिशर को कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे व्याख्या में देखिए, सर रोनाल्डो एलेमर फिशर को सांख्यिकी का जनक कहा जाता है, इन्हें आधुनिक आंकड़ों का भी जनक माना जाता है। लेकिन जब हम इंडिया में बात करेंगे, यानी कि भारत में आंकड़ों के जनक पीसी महालनोबिस को माना जाता है, ठीक है। ज़्यादातर आप इसे ही याद रखिएगा।
इसके साथ ही एक चीज़ और जान लीजिए कि जो पीसी महालनोबिस हैं, इन्हीं के जन्म दिवस पे 29 जून को हम लोग राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस भी मनाते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इन्हीं के जन्मदिन पे आपसे सांख्यिकी दिवस न पूछ के आपसे ये बोल सकता है कि 29 जून को सांख्यिकी दिवस किसके जयंती पर मनाया जाता है, तो पीसी महालनोबिस के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आइंस्टीन को किसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव के नियम के लिए इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था। कब दिया गया था हम लोग व्याख्या में देखेंगे। सन 1905 में, सन 1905 ईस्वी में आइंस्टीन ने क्वांटम सिद्धांत को आधार मानकर प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या की। इन्होंने प्रकाश ऊर्जा को छोटे-छोटे बंडलों के रूप में माना जो प्रकाश के वेग से चलते हैं। इन बंडलों को क्वांटा या फिर फोटॉन कहते हैं। अल्बर्ट आइंस्टीन को उनके प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या के लिए सन 1921 में नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है, 1921 याद रखिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट हम लोग रेखाएं देख लेते हैं जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री को विभाजित करते हैं, ठीक है। पहला है मैकमोहन रेखा। आपसे एग्जाम में पूछ देता है कि मैकमोहन रेखा किन देशों के बीच में है या फिर किन को अलग करता है, तो भारत और चीन को, ठीक है, मैकमोहन रेखा। रेडक्लिफ रेखा, तो रेडक्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में है। डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में। कभी-कभी आपको पाकिस्तान के जगह यहाँ पे इंडिया भी रहता है, तो इंडिया से भी यह 105 किलोमीटर तक की बॉर्डर बनाता है, ठीक है, 105 किलोमीटर अफगानिस्तान और इंडिया से, ठीक है। तो ये आप डिपेंड करता है ऑप्शन पे। वैसे जो मानक ऑप्शन है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान ही है, ठीक है। मेन रहीम रेखा किन दो देशों के बीच में है, तो रूस और फिनलैंड, याद रख लीजिएगा। मेन रहीम जो है रूस और फिनलैंड में है, ठीक है। अगला है हिंडनबर्ग रेखा, तो ये जर्मनी और पोलैंड के बीच में है। अगला है मैगीनॉट रेखा, तो मैगी आप लोग खाते हैं, तो मैगी याद रख लीजिएगा कि जर्मनी और फ्रांस के बीच में मैगी खाने की वजह से झगड़ा हो गया, ठीक है, तभी से वहाँ पे जो है बॉर्डर बन गया मैगीनॉट रेखा। तो जर्मनी और फ्रांस, हिंडनबर्ग क्या है, जर्मनी और पोलैंड, क्योंकि ये दोनों ऑप्शन जो है आपको एग्जाम में कंफ्यूज करेंगे। तो हिंडनबर्ग जहाँ पे आएगा तो हिंडन डब रहेगा तो पोलैंड याद कर लीजिएगा, जर्मनी और पोलैंड। और लेकिन मैगीनाट रेखा जब रहेगा तो जर्मनी और फ्रांस याद रखिएगा। अगला है अड़तीसवीं समांतर रेखा जो है तो उत्तरी कोरिया दक्षिणी कोरिया, तो ये तो आपको सिंपली याद हो जाएगा एक ही बार में पढ़ने से। अड़तीसवीं समांतर रेखा यानी कि उत्तरी और दक्षिणी कोरिया के बीच में है, ठीक है। उनचासवीं समांतर रेखा तो ये भी याद हो जाएगा यूएसए और कनाडा के बीच में, ठीक है। तो ये एग्जाम में आपको एक नंबर बड़े आसानी से दिला सकते हैं, ठीक है।
तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त होती है। कैसा लग रहा है ये सीरीज आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जो भी UPSSSC के अभी तक एग्ज़ाम्स हुए हैं उन सभी सीरीज़ को इसी 10 मिनट से 10-12 मिनट के अंदर में ही कंप्लीट करवाया जाएगा। छोटे-छोटे क्लिप होंगे, इसी तरह आप समय निकाल के कभी भी देख सकते हैं और इसकी जो व्याख्या देखेंगे उससे भी आपको अलग कंटेंट के रूप में जीएस के पोर्शन तैयार होते रहेंगे। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त होती है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना तैयारी करते रहें। Take care, bye bye.